Hello friends, welcome to LK ACADEMY. मैं आकाश मेहता। आज हम डिस्कस करेंगे करंट अफेयर्स जनवरी फर्स्ट वीक के। Let's start with the first news. हमारी पहली न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली गवर्नमेंट ने अमेंडमेंट किया है अलोकेशन ऑफ बिजनेस रूल्स के अंदर, उसके बारे में बात करते हैं, राइट। सबसे पहले तो आपको उसके लिए पता होना चाहिए कि अलोकेशन ऑफ बिजनेस रूल्स क्या होता है। Allocation of business rules describe which ministry or department is responsible for the drafting the law, implementation of the law, framing the rules and formulating the policy for the subject listed against its name. ये अलोकेशन ऑफ बिजनेस रूल्स हर एक मिनिस्ट्री और हर एक डिपार्टमेंट को एक रिस्पॉन्सिबिलिटी देता है कि भाई आपको ये लॉ आप बना सकते हो, आप ये लॉ इम्प्लीमेंट कर सकते हो, आप इस पॉलिसी को फ्रेम कर सकते हो, बराबर ना। तो ये एक जस्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी देता है हर एक मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट को। कौन? अलोकेशन ऑफ बिजनेस रूल्स, बराबर ना। तो अभी रिसेंटली उसके अंदर थ्री सेवेंटी सेवन्थ अमेंडमेंट किया गया है, थ्री सेवेंटी सेवन्थ अमेंडमेंट किया गया है और क्यों किया गया है उसके बारे में देखते हैं। According to the three seventy seventh amendment of allocation of business rules, Ministry of Electronics and Information Technology becomes a nodal agency of online gaming and its intermediaries. Online gaming ये वाला सेक्टर को कौन अभी देखेगा? Ministry of Electronics Information Technology. कौन है उसके मिनिस्टर? अश्विनी वैष्णव, बराबर ना। और ई स्पोर्ट्स, ई स्पोर्ट्स को कौन देखेगा? Ministry of Youth Affairs and Sports, उसके अंडर में एक डिपार्टमेंट है डिपार्टमेंट ऑफ स्पोर्ट्स, बराबर ना। तो ये दोनों को कौन कौन सी मिनिस्ट्री देखेगी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो अभी अलोकेशन ऑफ बिजनेस रूल्स के अंदर थ्री सेवेंटी सेवन्थ अमेंडमेंट किया गया है और उसके अंदर ऑनलाइन गेमिंग को कौन देखेगा? मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। और ई स्पोर्ट्स को कौन देखेगा? डिपार्टमेंट ऑफ स्पोर्ट्स, जो Ministry of Youth Affairs and Sports के अंडर में है, बराबर ना। Ministry of Youth Affairs and Sports के मिनिस्टर कौन है? अनुराग सिंह ठाकुर, बराबर। ओके, तो आपको इतनी चीज़ें ध्यान में रखनी है। This decision of the government is in line with its initiative to promote the growth of the animation, visual effects, gaming and comic sector and make India a global hub for the online gaming, बराबर ना। तो गवर्नमेंट को ये सेक्टर को डेवलप करना है, इसके लिए उसने, अ, एक स्पेसिफाई कर दिया है कि अभी इस सेक्टर को कौन संभालेगा, Ministry of Electronics और Information Technology, right. These rules will also encourage the innovations to ensure that there is, there are no possibilities of the illegal content or service. अगर आपको पता चल गया कि भाई ये वाला डिपार्टमेंट ये वाला मिनिस्ट्री संभालता है, बराबर, तो आप कोई भी कंटेंट के अंदर या किसी भी चीज़ के अंदर अगर आपको कोई भी ग्रीवियंस है तो आप उसके पास जा सकते हो, राइट। तो और क्लियरिटी आएगी, बराबर ना।
कि ऑनलाइन गेमिंग को इस मिनिस्ट्री के अंडर में डालने से क्या होगा कि एक रेगुलेटरी इश्यूज जो एग्जिस्टिंग रेगुलेटरी इश्यूज है बराबर वो क्लियर हो जाएंगे, बराबर ना। कौन कौन सी इश्यूज है कि भाई कौन सी गेम जो स्किल को इम्प्रूव कर सकती है, कौन सी गेम एक अपॉर्चुनिटी को क्रिएट कर सकती है, बराबर ना, राइट। तो ये जब जो रेगुलेटरी इश्यूज है उसके बारे में, बराबर ना, तो ये यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे, राइट। तो I think आपको इस न्यूज़ के अंदर बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स, बराबर ना। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी recently director general of the civil aviation ने अप्रूव किया है type certification for the Meerut drones, और उसका ड्रोन का नाम क्या है, ए जी थ्री सिक्सटी फाइव, उसके बारे में बात करता है, बराबर ना। तो सबसे पहले तो ये टाइप सर्टिफिकेट क्या होता है, और एक दूसरा सर्टिफिकेट भी है जो director general of the civil aviation के द्वारा ड्रोन कंपनी को प्रोवाइड किया जाता है। तो दो सर्टिफिकेट है फ्रेंड्स, एक तो टाइप सर्टिफिकेट और एक है remote pilot training organisation, right. तो ये जो दो सर्टिफिकेट है वो कौन देता है, director general of the civil aviation देता है, बराबर ना। टाइप सर्टिफिकेट किसको मिलता है कि जो क्वालिटी वाला ड्रोन्स मैन्युफैक्चर करता है, बराबर ना, उसको टाइप सर्टिफिकेट मिलता है। क्वालिटी ऑफ ड्रोन्स को देख के उसको ट्रेस टेस्ट करके, बराबर ना, टाइप सर्टिफिकेट मिलता है, बराबर ना। तो अभी ये जो मेरठ ड्रोन है, ये मेरठ ड्रोन एक कंपनी का नाम है, बराबर, उसके द्वारा एक ड्रोन बनाया गया है ए जी थ्री सिक्सटी फाइव, बराबर ना। तो उसको अभी टाइप सर्टिफिकेट मिला है, ताकि उसके क्यों मिला है, क्योंकि उसकी जो क्वालिटी है वो जो director general of the civil aviation के द्वारा स्पेसिफाई किया गया है उस रूल्स एंड रेगुलेशन के अकॉर्डिंग है, राइट। तो इसके लिए ये रिसेंट न्यूज़ में है। और ये रिमोट पायलट ट्रेनिंग ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को ये सर्टिफिकेट मिल सकता है, कौन सा, कि वो जो ड्रोन उसने बनाया है उस ड्रोन को चलाने के लिए वो पायलट को ट्रेनिंग भी प्रोवाइड कर सकता है, राइट। तो ये मेरठ ड्रोन को पहले से ये सर्टिफिकेट तो मिल चुका था, राइट, लेकिन अभी रिसेंट न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि उसको अभी ये सर्टिफिकेट भी मिला है, क्योंकि उसने जो ड्रोन बनाया है वो क्वालिटी के अकॉर्डिंग है, और क्वालिटी किसके द्वारा डिफाइन किया गया है, director general of civil aviation के द्वारा, राइट। तो हमने लास्ट वीक भी एक न्यूज़ पढ़ी थी कि गरुड़ा एरोस्पेस, गरुड़ा एरोस्पेस वो भारत की पहली ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, बराबर ना, कि जिसको टाइप सर्टिफिकेट और रिमोट पायलट ट्रेनिंग ऑर्गेनाइजेशन दोनों का सर्टिफिकेट मिला है, और ये मेरठ ड्रोन दूसरी कंपनी बनी है, राइट, ओके। और ये टाइप सर्टिफिकेट वाले ड्रोन्स को अगर फार्मर परचेज करता है तो उसको क्या-क्या बेनिफिट मिलता है, तो टाइप सर्टिफिकेट वाले ड्रोन को अगर फार्मर परचेज करता है तो उसको अनसिक्योर्ड लोन मिलती है उस ड्रोन को परचेज करने के लिए।
अभी अनसिक्योर्ड लोन मतलब क्या होता है कि ये फॉर एग्जांपल आप लोन लेने के लिए जाते हो तो आपके पास कुछ ना कुछ गिरवी रखा जाता है, राइट। लेकिन ये अनसिक्योर्ड लोन के अंदर आपके पास कुछ भी गिरवी नहीं रखना पड़ेगा आपको, बराबर आपको ऐसे ही लोन मिल जाएगी। लेकिन फार्मर को कौन सा ड्रोन परचेस करना पड़ेगा उसके लिए? टाइप सर्टिफिकेट वाला। और कितने तक की लोन मिलती है? 10 लाख तक की लोन मिलती है, बराबर ना। और उसके अलावा फार्मर को ये टाइप सर्टिफिकेट वाला ड्रोन को परचेस करने के लिए सब्सिडी भी मिलती है, कितनी? 50% टू 100% तक की, बराबर ना। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, ओके। और दूसरी कंपनी है मिरर ड्रोन जिसको ये दोनों सर्टिफिकेट मिले हैं, बराबर ना, ओके। चलो, अगर मैं ये ए जी थ्री सिक्सटी फाइव ड्रोन की बात करूँ तो ये एक एग्रीकल्चरल, अ, एक्टिविटी के लिए डेवलप किया गया है ड्रोन, बराबर ना, राइट। और ये ड्रोन को टाइप सर्टिफिकेट प्रोवाइड करने के लिए टेस्ट किया गया for more than 1.5 lakh acres in 10 states across the India and optimize for the performance to be use in the agriculture, बराबर ना। तो ये 1.5 लाख एकर्स के जा-, से ज़्यादा ज़मीन के ऊपर उसको टेस्ट किया गया है, 10 स्टेट्स के अंदर उसको टेस्ट किया गया है, उसके बाद इसको ये सर्टिफिकेट मिला गया है, बराबर ना, ओके। अगर मैं director general of the civil aviation की बात करूँ तो is an attach office of the ministry of civil aviation. It is a regulatory body in the field of the civil aviation primarily dealing with the safety issues. Okay, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली राजस्थान के गवर्नमेंट को एक अवार्ड मिला है और राजस्थान के गवर्नमेंट के एक डिपार्टमेंट को एक्चुअली एक अवार्ड मिला है। डिपार्टमेंट कौन सा है? Department of information and public relation को, बराबर ना। और ये कौन सा अवार्ड मिला है उसको? इफेक्टिव गवर्नमेंट कम्युनिकेशन अवार्ड मिला है, राइट। और ये अवार्ड किसके द्वारा मिला है? Public relation society of India के द्वारा मिला है, बराबर ना। तो ये अवार्ड क्यों मिला है उसके बारे में देखते हैं। तो यहाँ पे हर एक स्टेट के अंदर एक डिपार्टमेंट होता है, department of information and public relation. ये एक डिपार्टमेंट हर एक स्टेट के अंदर होता है। और ये डिपार्टमेंट का मेन काम है कि जो गवर्नमेंट के द्वारा जो इशू किया जाता है, जो भी चीज़ गवर्नमेंट के द्वारा कोई भी प्रेस नोट्स, कोई भी आर्टिकल्स, राइट, कोई भी चीज़ इशू की जाती है वो पब्लिक तक ईजिली पहुंच पाए, राइट। उसकी इन्फॉर्मेशन पब्लिक तक पहुंचाना इस डिपार्टमेंट का काम है, राइट। और इस डिपार्टमेंट ने एक एप्लीकेशन को डेवलप किया है। कौन से एप्लीकेशन को? सुजूस मोबाइल एप्लीकेशन। ये एप्लीकेशन को उसने डेवलप किया है। इस एप्लीकेशन के माध्यम से गवर्नमेंट के द्वारा जो भी प्रेस नोट्स, अ, जारी किए जाते हैं, जो भी स्पेशल आर्टिकल्स लॉन्च किए जाते हैं, success stories, important photographs, e bulletin, video bulletin, Suju's Awaaz नाम का एक मैगजीन है, and its live programmes of the welfare schemes, ये सभी चीज़ें, अ, जनता के साथ बहुत ही इंटरेक्टिवली इसको प्रेजेंट किया जाता है इस एप्लीकेशन के माध्यम से, बराबर ना, सुजूस मोबाइल एप्लीकेशन। तो इस एप्लीकेशन को डेवलप करने के लिए उसको ये अवार्ड मिला है, बराबर ना। किसको? राजस्थान गवर्नमेंट को, उसके एक department of information and public relation को, बराबर ना, राइट। तो, अ, इफेक्टिव गवर्नमेंट कम्युनिकेशन अवार्ड किसको मिला? तो कि भाई राजस्थान के इस डिपार्टमेंट को मिला। क्यों मिला? क्योंकि उसने सुजूस मोबाइल एप्लीकेशन को डेवलप किया था, बराबर ना। और किसके द्वारा दिया जाता है? Public relation society of India के द्वारा दिया जाता है, बराबर ना, राइट।
Okay, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली पीयूष गोयल जो हमारे ministry of commerce and industry है, पर उन्होंने एक right to repair portal launch किया है, उसके बारे में बात करते हैं, बराबर ना। तो सबसे पहले तो ये राइट टू रिपेयर क्या है वो आपको पता होना चाहिए। तो ये, अ, पाँच छः महीने पहले हमने इस न्यूज़ को कवर किया था कि सरकार ने अभी राइट टू रिपेयर लॉन्च किया है। जैसे राइट टू इन्फॉर्मेशन होता है, जैसे राइट टू एजुकेशन होता है, राइट, जैसे राइट टू, अ, फ्रीडम होता है, बराबर, उसी तरीके से राइट टू रिपेयर सरकार ने लॉन्च किया है। अभी ये सरकार ने क्यों लॉन्च किया है उसके बारे में देखते हैं। ओके, देखो friends, right to repair, for example आपके पास, अ, टेन थाउजेंड का एक मोबाइल है, फॉर एग्जांपल आपके पास टेन थाउजेंड रुपीज़ का एक मोबाइल है, राइट। अभी वो बिगड़ गया, राइट, तो आप किसके पास उसको लेके जाओगे? आपके पास दो ऑप्शन है। आप तो या तो फिर ये छोटी मोटी मोबाइल शॉप की जो, अ, रिपेयरिंग करने वाली दुकानें होती है उसके पास जाओगे, या तो फिर आप, अ, उसको फॉर एग्जांपल आपका फ़ोन, अ, सैमसंग का है तो आप सैमसंग के स्टोर के अंदर लेके जाओगे उसको, बराबर ना। लेकिन स्टोर के अंदर हम क्यों लेके जाते हैं? जब फ़ोन हमारा वारंटी पीरियड में होता है तभी हम उसको स्टोर के अंदर लेके जाते हैं, वरना हम, अ, नॉर्मली उसको छोटी मोटी जो मोबाइल रिपेयरिंग की जो शॉप होती है वहीं पे लेके जाते हैं, बराबर ना। ओके, आप ये शॉप के ऊपर उसको लेके गए, बराबर ना, और ये शॉप वाले ने देखा कि भाई आपके फ़ोन के अंदर क्या प्रॉब्लम है, और उसको पता चला कि कोई सॉफ्टवेयर रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, राइट, और ये प्रॉब्लम ना तो ये सॉल्व कर सकता है, ना तो आप कोई दूसरे शॉप वाले के पास जाओगे, बराबर ना, जो छोटे मोटे जो मोबाइल रिपेयर शॉप करने वाली दुकान है उसके पास, बराबर ना, तो ना तो वो लोग रिपेयर कर पाएंगे। क्यों रिपेयर नहीं कर पाएंगे? कि ताकि कंपनी ने, कंपनी ने जब ये मोबाइल को मैन्युफैक्चर किया, जब इसको सेल किया, तब उसको डिस्क्लोज ही नहीं किया है कि भाई अगर कस्टमर को ये वाला प्रॉब्लम आएगा तो उसको किस तरीके से सॉल्व किया जाए, राइट। तो अगर आपको ये वाला प्रॉब्लम आया तो आपको कहाँ पे जाना पड़ेगा? स्टोर के अंदर ही जाना पड़ेगा उस कंपनी के। ये कंपनी ने अपनी मोनोपोली को बरकरार रखने के लिए यहाँ पे ये, अ, कुछ इन्फॉर्मेशन ऐसी होती है कि वो डिस्क्लोज नहीं करती है, बराबर ना। इसलिए अभी, अभी मुझे बताओ, अभी आपको ये वाला फ़ोन लेके स्टोर में ही जाना पड़ेगा रिपेयर करवाने के लिए, और अगर ये स्टोर वाला ऐसा बोल दे कि भाई ये तो चार हज़ार में रिपेयर होगा, फ़ोन आपका टेन थाउजेंड का था, क्या आप उसको चार हज़ार में रिपेयर करवाओगे? फिर से नहीं करवाओगे, आप इस फ़ोन को फेंक दोगे और कोई नया फ़ोन बेहतर वाला लेके आओगे, राइट। तो ये तो क्या जनरेट करेगा? इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट जनरेट करेगा, ई वेस्ट जनरेट करेगा। लेकिन सरकार ने इस ई वेस्ट को रिड्यूस करने के लिए ये राइट टू रिपेयर लॉन्च किया है। इस राइट टू रिपेयर के अंदर हर एक मैन्युफैक्चरर को अपने प्रोडक्ट की कुछ सर्टेन डिटेल्स डिस्क्लोज करनी ही पड़ेगी, ताकि उस प्रोडक्ट को ये छोटे मोटे दुकानें वाले वो इसको सॉल्व कर सके, या तो फिर कस्टमर अपने लेवल पे भी उसको सॉल्व कर सके, बराबर, उसको रिपेयर कर सके, बराबर ना, ताकि वो लोग अपनी प्रोडक्ट की लाइफ को एक्सटेंड कर सके, बराबर ना। इसलिए सरकार ने राइट टू रिपेयर लॉन्च किया था। और अभी recently right to repair portal launch किया गया है। इस पोर्टल के ऊपर हर एक मैन्युफैक्चरर को अपनी प्रोडक्ट की डिटेल्स यहाँ पे डिस्क्लोज करनी पड़ेगी, बराबर ना। तो ये न्यूज़ ये पोर्टल के बारे में है। आई थिंक आपको समझ में आया होगा, बराबर ना। ओके, इनिशियली इस पोर्टल के ऊपर कौन से सेक्टर के प्रोडक्ट्स की डिटेल को यहाँ पे शेयर किया जाएगा? तो initially mobile phones, electronic, consumer durables, automobile, farming equipment, बराबर ना, इस सेक्टर को कवर किया जाएगा। फिर धीरे धीरे सब सभी सेक्टर्स के मैन्युफैक्चरर्स को यहाँ पे अपने प्रोडक्ट को उसकी डिटेल्स को डिस्क्लोज करना पड़ेगा, बराबर ना। और in July 2022 the Department of Consumer Affairs set up a committee to develop a comprehensive framework on the right to repair. मैंने जैसे आपको बात किया कि हमने छः सात महीने पहले उसको डिस्क्लोज किया था। और under the customer protection law a complaint must be disposed within the 19 days of its filing and within the 150 days wherever expert evidence is required. जहाँ पे एक्सपर्ट एविडेंस रिक्वायर्ड है वहाँ पे कितने दिन लगने चाहिए? 150 डेज। और बाकी कंप्लेंट कितने दिन में सॉल्व होनी चाहिए? 90 डेज के अंदर, बराबर ना। ओके, और हमारे जो ministry of commerce and industry जो पीयूष गोयल है वो कौन से और मिनिस्ट्री के मिनिस्टर है? Consumer affairs, food and public distribution, बराबर ना, राइट। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी recently ministry of housing and urban affairs, कौन है minister of housing and urban affairs? हमारे हरदीप सिंह पुरी, बराबर ना। उन्होंने दो रैंकिंग्स को लॉन्च किया है, राइट। कौन से दो ranking? City finance rankings and city beauty competition, ये दोनों रैंकिंग्स के बारे में बात करते हैं, बराबर ना। देखो यहाँ पे रैंकिंग अभी प्रोवाइड नहीं किया गया, जस्ट अभी रैंकिंग्स को लॉन्च किया है। अभी ये साल के अंदर इस रैंकिंग को मेज़र किया जाएगा और उसके बाद नेक्स्ट ईयर से यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग सभी सिटी को रैंक प्रोवाइड किया जाएगा, बराबर ना। तो दो रैंकिंग को लॉन्च किया गया, एक तो सिटी फाइनेंस रैंकिंग और एक है सिटी ब्यूटी कंपटीशन, बराबर ना। किसके द्वारा? Ministry of housing and urban affairs के द्वारा, बराबर। उसके बारे में बात करते हैं। ओके, अभी सिटी फाइनेंस रैंकिंग नाम से पता चलता है कि यहाँ पे सिटी को रैंक प्रोवाइड किया जाएगा, किसके अकॉर्डिंग? कि भाई उसने अपने पास जो रिसोर्सेज अवेलेबल है उसको किस तरीके से मोबिलाइज किया है, उसने जो खर्चा किया है। अभी सिटी के अंदर कौन खर्चा करता है? तो सिटी के अंदर अर्बन लोकल बॉडीज़ होती है, बराबर ना। तो अर्बन लोकल बॉडीज़ को सरकार के द्वारा पैसा दिया जाता है अपने एरिया को डेवलप करने के लिए, बराबर ना, राइट। तो उन पैसे को उन्होंने किस तरीके से यूज़ किया, अगर जहाँ पे खर्चा किया है उस खर्चे का परफॉर्मेंस कैसा है, मतलब जो खर्चा किया है, जो एक्सपेंडिचर किया है वो उसका कितना इफेक्टिव आउटकम आया है, बराबर। और फिस्कल गवर्नेंस सिस्टम कैसा है, बराबर ना। तो ये तीन पैरामीटर को कंसिडर करके हर एक सिटी को अप, उसके फाइनेंस के अकॉर्डिंग रैंकिंग प्रोवाइड किया जाएगा, राइट। और यहाँ पे सिटी को चार कैटेगरी में डिवाइड किया गया है कि जहाँ पे चार मिलियन से ज़्यादा पॉपुलेशन रहती है, बराबर ना, उनको एक कैटेगरी में शामिल किया गया है, उनको अलग से रैंकिंग। फिर जहाँ पे एक से चार मिलियन जितनी पॉपुलेशन रहती है उनको अलग से रैंकिंग, जहाँ पे एक लाख से वन मिलियन जितने लोग लोग रहते हैं उनको अलग से रैंकिंग, और जहाँ पे एक लाख से कम लोग रहते हैं उनको अलग से रैंकिंग प्रोवाइड किया जाएगा, बराबर ना। सिटी को चार कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। तो सिटी फाइनेंस रैंकिंग के अंदर रिसोर्स मोबिलाइजेशन किस तरीके से होता है, एक्सपेंडिचर परफॉर्मेंस किस तरीके से होता है और फिस्कल गवर्नेंस सिस्टम कैसा है, उसको ध्यान में रख के रैंकिंग प्रोवाइड किया जाता है, राइट। नेक्स्ट है सिटी ब्यूटी कंपटीशन। नाम से पता चलता है वो कि किसके ऊपर उसको फोकस करना है, ब्यूटी के ऊपर। अभी ब्यूटी कोई भी सिटी ब्यूटीफुल है, हम कैसे बोल सकते हैं कि वहाँ पे जो पब्लिक प्लेसेस है वो उसको किस तरीके से उसने मेंटेन किया है। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल वो पब्लिक प्लेस कितना एक्सेसिबल है। अभी फॉर एग्जांपल ये पब्लिक प्लेस को विजिट करने के लिए अगर टिकट पाँच सौ रुपया रखी जाएगी तो क्या कोई विजिट कर पाएगा? नहीं कर पाएगा, राइट। तो वो कितना एक्सेसिबल है, मतलब यहाँ पे टिकट अफोर्डेबल प्राइस पे रखनी पड़ेगी, राइट। वहाँ पे कौन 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 सी एम्यूनिटीज़ हैं, कौन कौन के एक्टिविटीज़ वहाँ पे होती हैं, एस्थेटिक्स उसके कैसे है, इकोलॉजी वो एनवायरनमेंट एनवायरनमेंट का वहाँ पे कितना ध्यान रखा गया है, राइट। तो ये सब देख के सिटी ब्यूटी रैंकिंग्स प्रोवाइड किए जाएंगे, बराबर ना, राइट। ओके, कि इंडिया के अंदर अर्बनाइजेशन के ऊपर फोकस करते हुए और भी बहुत सारे स्कीम है, बराबर ना। स्वच्छ भारत मिशन है, जन आंदोलन है, प्रधानमंत्री आवास योजना है, राइट। और एक दो रैंकिंग्स भी प्रोवाइड किए जा रहे हैं अभी, राइट। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि हमारे जो ministry of electronics and information technology के जो मिनिस्टर हैं अश्विनी वैष्णव, उन्होंने भी लॉन्च किया G twenty D I A and stay safe online campaign launch किया है, राइट। अभी देखो इस साल जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी हमारे पास है, राइट। उसकी थीम क्या है, वसुधैव कुटुंबकम, बराबर ना। तो लगभग 200 प्लस मीटिंग हम करने वाले हैं, तो हमारे हर एक वीक की न्यूज़ के अंदर एक आध एक आध न्यूज़ तो जी ट्वेंटी के आएगी आएगी फ्रेंड्स, बराबर ना, राइट। तो उसके बारे में बात करते हैं कि अभी recently Indian minister Ashwini Vaishnaw, ministry of electronics and information technology, अभी उन्होंने लॉन्च किया है एक stay safe online campaign and the digital innovation alliance programme. Digital innovation alliance programme और stay safe online campaign launch किया है, राइट। तो the first ever programs to be launch world wide as a G twenty initiative, right. तो उसके बारे में देखते हैं। अगर मैं पहले डिजिटल इनोवेशन अलायंस प्रोग्राम के बारे में बात करूं तो उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, to identify, recognise and the enable the adoption of the innovative and impactful digital technologies which is developed by the 174 startups from the G20 nations and the uh, invited 9 non-member nations. देखो ये डिजिटल इनोवेशन अलायंस प्रोग्राम एक प्रोग्राम के अंदर में एक कंपटीशन टाइप का लॉन्च किया गया है और इस कंपटीशन के अंदर टोटल 174 स्टार्टअप्स ने पार्टिसिपेट किया है। और ये स्टार्टअप्स कहाँ कहाँ से बिलोंग करती हैं? तो जी ट्वेंटी कंट्री से बिलोंग करती है और नाइन अदर नेशन से वो बिलोंग करती है, बराबर ना। टोटल 29 कंट्रीज़ के स्टार्टअप्स ने यहाँ पे पार्टिसिपेट किया है, टोटल 174, राइट। और जो भी स्टार्टअप्स, बराबर ना, कि जो एक कोई उनका कोई इनोवेटिव कॉन्सेप्ट होगा, कोई इम्पैक्टफुल डिजिटल टेक्नोलॉजीज के, के ऊपर वो फोकस करता होगा, बराबर ना, उनको यहाँ पे अवार्ड दिया जाएगा, right. The entries for the digital solutions will be theme on the six के सेक्टर्स, बराबर ना। यहाँ पे डिजिटल सॉल्यूशंस छः सेक्टर के लिए चाहिए ये कंपटीशन के अंदर, बराबर। कौन कौन से छः sector? Edtech, health tech, agritech, fintech, secure digital infrastructure and circular economy, बराबर ना। सर्कुलर इकोनॉमी पता है ना, वेस्ट में से वेस्ट बनाना, बराबर ना। तो ये छः सेक्टर के अंदर डिजिटल सॉल्यूशंस चाहिए और जो भी स्टार्टअप अच्छा डिजिटल सॉल्यूशन प्रोवाइड करेगा उसको यहाँ पे अवार्ड दिया जाएगा। तो यहाँ पे हर एक ये छः छः कैटेगरी के अंदर तीन तीन स्टार्टअप को सिलेक्ट किया जाएगा, बराबर ना, राइट। और उनको ये अवार्ड कब दिया जाएगा? तो जब डिजिटल इकोनॉमी वर्किंग ग्रुप की जो मीटिंग होगी अगस्त 2023 के अंदर, तब ये अवार्ड दिया जाएगा उनको, बराबर ना। तो अभी 174 स्टार्टअप्स यहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहे हैं डिजिटल इनोवेशन अलायंस प्रोग्राम के अंडर में, राइट। यहाँ पे उनको डिजिटल सॉल्यूशंस उनको लाना है, कौन कौन से सेक्टर के अंदर, ये छः सेक्टर्स के अंदर, और हर एक सेक्टर के अंदर से तीन स्टार्टअप्स को सिलेक्ट करके फिर उनको अवार्ड दिया जाएगा। कहाँ पे? डिजिटल इकोनॉमी वर्किंग ग्रुप की जब मीटिंग होगी जी ट्वेंटी की अगस्त 2023 के अंदर बेंगलुरु के अंदर, तब ये अवार्ड दिया जाएगा, राइट। आओ ओके। और इसके अलावा स्टे सेफ ऑनलाइन कैंपेन भी लॉन्च किया गया है, उसके बारे में बात करते हैं। तो स्टे सेफ ऑनलाइन कैंपेन, तो ये नाम से पता चलता है कि ये क्या अवेयरनेस क्रिएट करना चाहता है, ऑनलाइन फ्रॉड से बचना, बराबर ना। तो यहाँ पे लोगों के अंदर किस तरीके से आप ऑनलाइन फ्रॉड से बच सकते हो उसके बारे में अवेयरनेस क्रिएट करना इसका गोल है इस कैंपेन का। और इसके लिए इस कैंपेन को माई गवर्नमेंट पोर्टल के ऊपर लॉन्च किया गया है और ये जी ट्वेंटी नेशंस की जो हर एक रीजनल लैंग्वेज है उसके अंदर, और ये जो plus ninety nine nations, plus nine nations जो एक्स्ट्रा जो नॉन मेंबर्स जुड़े हुए हैं इस इनिशिएटिव के अंदर, वो उन, उनके रीजनल लैंग्वेज में भी इस पोर्टल के ऊपर आपको ये कैंपेन के बारे में अवेयरनेस देखने को मिल सकती है, बराबर ना। ओके, देखो उसके अलावा स्टे सेफ ऑनलाइन कैंपेन भी लॉन्च किया है। नाम से पता चलता है उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है कि लोगों के अंदर अवेयरनेस क्रिएट करना कि भी आप किस तरीके से ऑनलाइन फ्रॉड से बच सकते हो, बराबर ना। और ये कैंपेन कहाँ पे लॉन्च किया है? माई गवर्नमेंट पोर्टल के ऊपर लॉन्च किया है। और इस कैंपेन को कौन सी लैंग्वेज में लॉन्च किया है? तो English, Hindi and local languages, बराबर ना। लोकल लैंग्वेजेस हर एक कंट्री के, जी ट्वेंटी कंट्री के, और जो नाइन नॉन मेंबर्स है उसके भी, बराबर ना, जो ऑब्जर्वर्स है उसके भी, बराबर ना, राइट।
ओके, तो अगर मैं कुछ, अ, स्टेटिक फैक्ट्स के बारे में बात करूँ जी ट्वेंटी के बारे में, तो इंडिया जी ट्वेंटी के प्रेसिडेंसी संभाल रहा है 2030 के अंदर, बराबर ना। और ministry of electronics and information technology is a nodal ministry for the G twenty digital economic working group की जो मीटिंग होने वाली है वहाँ पे इंडिया की तरफ से कौन होस्ट करने वाला है, ये मिनिस्ट्री होस्ट करने वाला है, राइट। एंड अगर मैं इस मिनिस्ट्री के बारे में बात करूँ तो अश्विनी वैष्णव उसके मिनिस्टर हैं और उसके मिनिस्टर ऑफ स्टेट कौन है, राजीव चंद्रशेखर, बराबर ना। ओके, ओके, हमारे नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि हमारे जो एग्री मिनिस्टर हैं उन्होंने अभी अप्रूव किया है formation of the advisory group for boosting the bamboo sector, right. उनके बारे में देखते हैं। तो इंडियन मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर जो हमारे ministry of agriculture and farmers welfare है, उन्होंने अप्रूव किया है कि एक फॉर्मेशन किया जाएगा किसका, एक एडवाइजरी ग्रुप का for streamlining the development of the bamboo sector. भाई बाम्बू सेक्टर इतना इम्पोर्टेंट क्यों है, बराबर ना, क्यों इसके डेवलपमेंट के बारे में एक एडवाइजरी ग्रुप को बनाने की बात चल रही है, वो देखते हैं। ओके, अगर मैं गवर्नमेंट के द्वारा जो स्टेप्स लिए गए हैं टू प्रमोट द बाम्बू उसके बारे में बात करूँ तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, अ, एक रिसर्चर किया था और लॉन्च किया था नेशनल बाम्बू मिशन, बराबर ना, 2018-19 के अंदर। वो एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम थी। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों, अ, अ, कुछ कंट्रीब्यूशन अपने लेवल पे किया होगा, बराबर ना, राइट। तो एक गवर्नमेंट के द्वारा ये इनिशिएटिव लिया गया है। उसके अलावा रिसेंटली पीएम नरेंद्र मोदी ने अभी उद्घाटन किया था एक new terminal of the Bengaluru Kempegowda airport in which bamboo is use as an architectural and structural material and is defined as a green steel. यहाँ पे केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट है जो बेंगलुरु का, उसके अंदर जो अभी रिनोवेशन किया गया वहाँ पे बाम्बू है ना एक स्ट्रक्चरल मटेरियल के तरीके यूज़ किया गया है, बराबर, जिसको हम ग्रीन स्टील बोलते हैं, बराबर ना। ऐसा स्टील के जो रिन्यूएबल सोर्सेज से बनाया गया है, बराबर ना, राइट। अगर मैं बाम्बू के बारे में बात करूँ तो bamboo is a fastest growing plant on the earth and is popularly known as it's a green gold, right. इसको ग्रीन गोल्ड क्यों माना जाता है, क्योंकि उसके ऊपर ड्रॉट की इफेक्ट नहीं होती, बराबर ना, राइट। एंड, uh, वो नॉर्मल प्लांट से 30% ज़्यादा सी ओ टू को एब्जॉर्ब करता है, तो ये और भी ज़्यादा बेहतर क्वालिटी है, बराबर ना उसकी, राइट। और 2017 के अंदर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उसको एग्जेम्प्ट किया था, exempted bamboo grown in the non forest, बराबर ना। It removed the word bamboo from the definition of the tree by amending the Indian Forest Act 1927 and there is no prohibition of growing and cutting of bamboo tree for the economic use, बराबर ना। तो बाम्बू को ट्री की लिस्ट में से निकाला गया था 2017 के अंदर, बराबर ना। और किसमें अमेंडमेंट किया था, इंडियन फॉरेस्ट एक्ट 1927 के अंदर। और अभी कोई भी प्रोहिबिशन नहीं है, आप कितना भी ग्रो कर सकते हैं बाम्बू को और कितना भी कट कर सकते हैं बाम्बू को इकोनॉमिक यूज़ के लिए, बराबर ना, राइट। तो इस बाम्बू सेक्टर को और बेहतर बनाने के लिए यहाँ पे एडवाइजरी ग्रुप बनाई गई है, बराबर ना। और ये एडवाइजरी ग्रुप के चेयरमैन कौन रहेंगे, तो उसके चेयरमैन रहेंगे जो हमारे यूनियन एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के जो सेक्रेटरी है वो उसके चेयरमैन रहेंगे और उसके मिशन डायरेक्टर कौन रहेंगे, तो नेशनल बाम्बू मिशन के जो मिशन डायरेक्टर है वो उसके कन्वेनर रहेंगे भाई इस कमेटी के, बराबर ना, राइट। तो इस न्यूज़ के अंदर आपको अच्छे से समझ में आया होगा कि बाम्बू क्यों इंपॉर्टेंट है, भारत ने क्या क्या स्टेप्स लिए बाम्बू के लिए, बराबर ना, और अभी रिसेंटली न्यूज़ में क्यों है, बराबर ना। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली अटल इंक्यूबेशन सेंटर ने साइन किया है agreement with the MSMEs to hasten commercialisation of the new products, बराबर ना, उसके बारे में देखते हैं। ओके, अभी देखो सबसे पहले तो आपको अटल इनोवेशन मिशन के बारे में पता होगा। अटल इनोवेशन मिशन किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? नीति आयोग के द्वारा लॉन्च किया गया है, राइट, नीति आयोग के द्वारा लॉन्च किया गया है, बराबर ना। पहला है अटल टिंकरिंग लैब्स, दूसरा है अटल इंक्यूबेशन सेंटर्स और तीसरा है अटल कम्युनिटी इनोवेशन सेंटर्स, बराबर ना। ये तीन सब स्कीम है अटल अटल इनोवेशन मिशन के अंदर, बराबर ना। अटल टिंकरिंग लैब्स के अंदर क्या किया जाता है फ्रेंड्स कि यहाँ पे स्कूल्स के अंदर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग के ऊपर फोकस करते हुए लैब क्रिएट किए जाते हैं, ताकि जब चिल्ड्रन बाहर आए, बराबर ना, स्कूलिंग कंप्लीट करके आए, तब उनके अंदर इसके बारे में बेसिक नॉलेज हो, बराबर ना, अटल टिंकरिंग लैब्स के अंदर। तो एक लैब लैब क्रिएट की जाती है अल्टीमेटली, बराबर ना, स्कूल्स के अंदर। फिर अटल कम्युनिटी इनोवेशन सेंटर्स के अंदर क्या किया जाता है इस थर्ड कैटेगरी के अंदर कि यहाँ पे कि जो अंडर प्रिविलेज एरिया है, अंडर प्रिविलेज एरिया है, जो अंडर सर्व्ड एरिया है, वो लोगों कौन कौन सी प्रॉब्लम को फेस करते हैं, अगर उनके प्रॉब्लम्स के किसी के पास सॉल्यूशन है, कोई इनोवेटिव सॉल्यूशन है, तो उनके वो वो सॉल्यूशन को यहाँ पे कॉमर्शलाइज करने में मदद किया जाता है ये अटल कम्युनिकेशन इनोवेशन सेंटर के अंदर, बराबर ना। और ये अटल इंक्यूबेशन सेंटर के अंदर क्या किया जाता है कि यहाँ पे अगर आपके पास कोई इनोवेटिव सॉल्यूशन है जो नेशनल लेवल पे, बराबर, देश की इकोनॉमी के लिए भी बेटर है और कोई इनोवेटिव आइडिया को आप इम्प्लीमेंट करना चाहते हो लेकिन आपके पास फाइनेंशियल सपोर्ट, टेक्निकल सपोर्ट नहीं है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, बराबर ना। तो ये अटल इंक्यूबेशन सेंटर के अंदर यहाँ पे ऐसे स्टार्टअप्स को, ऐसे इंटरप्रीनर्स को यहाँ पे मदद मिलती है कि जो अपने आइडिया को प्रोजेक्ट में कन्वर्ट करना चाहते हैं, कॉमर्शलाइज करना चाहते हैं, बराबर ना, राइट, ओके। तो यहाँ पे ऐसे अटल इंक्यूबेशन सेंटर भारत के अंदर बहुत सारे हैं, बराबर ना। और उसमें से एक सेंटर जो कहाँ पे है, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, बराबर ना, उसने बहुत सारी एमएसएमईज के साथ पार्टनरशिप की है, बराबर ना। क्यों पार्टनरशिप की है? क्योंकि उसके जो इनोवेटिव प्रोडक्ट्स है उसको यहाँ पे कॉमर्शलाइजेशन किया जाए। पहले तो उस एमएसएमईज के पास आ, कुछ आइडिया होगा, उस आइडिया को यहाँ पे प्रोजेक्ट में कन्वर्ट किया जाएगा, राइट। कौन सपोर्ट करेगा? अटल इंक्यूबेशन सेंटर, बराबर ना, कहाँ की? भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर की, बराबर ना। फिर उसको कॉमर्शलाइज किया जाएगा, राइट। तो कौन सी M S M S M S को यहाँ पे सपोर्ट दिया गया है इस अटल इंक्यूबेशन सेंटर के द्वारा, उसके बारे में देखते हैं।
तो जो एमएसएमई ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन के ऊपर फोकस कर रही है, जो एमएसएमई वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट के ऊपर फोकस कर रही है, बराबर ना, जो एमएसएमई, अ, अल्टीमेटली आप मैं बताऊँ कि एक नेट ज़ीरो, जो भारत का गोल है नेट ज़ीरो बनना 2070 तक, उसके ऊपर फोकस कर रही है, ऐसी एमएसएमई को यहाँ पे ये अटल इंक्यूबेशन सेंटर के द्वारा मदद की जा रही है, बराबर ना, राइट। तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर समझ में आया होगा फ्रेंड्स, बराबर ना। जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो अटल इंक्यूबेशन सेंटर जो बार्क के अंदर है, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के अंदर, बराबर ना, वो under the aegis of the Atal innovation mission के अंदर में इसको एस्टेब्लिश किया गया है, राइट। और ये, अ, इनिशिएटिव का कब लॉन्च किया गया था, किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? National institute for the transforming India NITI Aayog के द्वारा लॉन्च किया गया था अटल इनोवेशन मिशन, बराबर ना, to create and promote the culture of the innovation and entrepreneurship in India, right. और ये अटल इंक्यूबेशन सेंटर कब बनाया गया था? 2020 के अंदर, बराबर ना, किसके द्वारा? फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण के द्वारा इसको अनाउंस किया गया था, बराबर ना, ओके। और ये जो अटल इंक्यूबेशन सेंटर है बार्क वाला, बराबर ना, वो कब बनाया गया था? 2020 के अंदर, बराबर ना। और फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने बजट के बा-, बजट के अंदर इसका अनाउंसमेंट किया था, बराबर। और अगर मैं बार्क के बारे में बात करूँ तो उसके डायरेक्टर कौन है? अजीत कुमार मोहंती, ओके ओके। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स जी ट्वेंटी इंडिया की। अगेन जी ट्वेंटी के ऊपर एक न्यूज़ आई है कि I I S C to be secretariat for the science twenty S twenty G twenty science working group की एक मीटिंग है, उसका नाम क्या है? साइंस ट्वेंटी। वो कहाँ पे होने वाली है? आई I S C Bengaluru के अंदर, बराबर ना। तो इसके बारे में न्यूज़ आई है। तो अगर मैं साइंस ट्वेंटी की बात करूँ तो एक साइंस के ऊपर फोकस वर्किंग ग्रुप की मीटिंग है जहाँ पे जी ट्वेंटी के नेशंस पार्टिसिपेट करते हैं, बराबर ना। तो इस बार साइंस ट्वेंटी एस ट्वेंटी कहाँ पे होने वाली है? आई I S C Bengaluru के अंदर, बराबर ना। Science Center will play a major role in resolving the global concerns such as the poverty and unite the development efforts of the G20 member nations, बराबर ना। और इस बार की जो एस ट्वेंटी साइंस ट्वेंटी का जो मीटिंग है उसकी थीम क्या रहने वाली है? Disruptive the science for the innovative and sustainable development, बराबर ना। Disruptive science for the innovative and sustainable development वो इस बार की मीटिंग की थीम रहने वाली है, बराबर, ओके। और ये एस ट्वेंटी इस बार कब किसके ऊपर फोकस करने वाला है? On creating the framework that supports the development of the responsible technologies, encouraging the internet protocol sharing and technological transfers and startup mentorship programme and funding, इसके ऊपर फोकस करने वाला है, बराबर ना, राइट। तो यहाँ पे इस पेज के अंदर आपके लिए बहुत सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है कि जी ट्वेंटी की साइंस वर्किंग ग्रुप की जो मीटिंग है एस ट्वेंटी वो कहाँ पे होने वाली है, उसके अलावा किसके ऊपर फोकस करने वाले हैं, उसकी थीम क्या रहने वाली है, बराबर ना। वो तीन क्वेश्चंस यहाँ से बन सकते हैं।
और उसके अलावा इस मीटिंग के अंदर हम साइंस को कहाँ कहाँ पे अप्लाई करके उस चीज़ को बेटर कर सकते हैं, तो एक universal holistic health, clean energy for the greener future और, अ, bridging the science and society, बराबर ना। तो इन तीन चीज़ों के ऊपर फोकस किया गया है, बराबर ना, इस मीटिंग के दौरान। अगर मैं जी ट्वेंटी की बात करूँ तो जी ट्वेंटी की, अ, प्रेसिडेंसी तो इंडिया के पास है, वो हमने बात की, लेकिन उसके अंदर 19 मेंबर्स होते हैं और एक यूरोपियन यूनियन है, बराबर ना। और जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी के दौरान इन, ये थीम क्या रखी गई है इंडिया की जो प्रेसिडेंसी है उसकी, वसुधैव कुटुंबकम और वन अर्थ वन फैमिली, बराबर ना, राइट। हमारे नेक्स्ट न्यूज़ है कि insurance regulatory development authority of India उसने अभी केवाईसी को मैंडेटरी किया है, कब से? फर्स्ट जनवरी 2023 से, बराबर ना। उसके बारे में बात करते हैं। तो क्या insurance regulatory and development authority of India has made know your customer norms mandatory for the purpose of the all the new insurance policies irrespective of their premiums starting from the first January 2023। अगर आप कोई भी नई पॉलिसी अगर आप परचेस करोगे अभी 1 जनवरी 2023 से, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपके केवाईसी डॉक्यूमेंट्स को सबमिट करना पड़ेगा, केवाईसी डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई कराने पड़ेंगे, बराबर ना। ये मैंडेटरी हो गया है, राइट। किसके द्वारा मैंडेटरी किया गया है? Insurance regulatory development authority of India, जो इंश्योरेंस को रेगुलेट करता है इंडिया के अंदर, बराबर ना। और ये सभी टाइप के इंश्योरेंस के लिए लागू होगा, चाहे फिर वो लाइफ इंश्योरेंस क्यों ना हो, चाहे फिर वो जनरल इंश्योरेंस क्यों ना हो, चाहे फिर वो हेल्थ इंश्योरेंस क्यों ना हो, बराबर ना। ओके, अगर मैं अभी करंट सिनेरियो की बात करूँ ना, तो अभी आपको केवाईसी डॉक्यूमेंट्स कब सबमिट करने पड़ते हैं कि फॉर एग्जांपल जब, अ, आपका जो क्लेम अमाउंट है, क्लेम अमाउंट किसको बोलते हैं कि फॉर एग्जांपल आपकी पॉलिसी, अ, 3 लाख की है, आपकी पॉलिसी कितने लाख की है, फॉर एग्जांपल 3 लाख की है, राइट। और फॉर एग्जांपल आप कोई जगह, जगह पे एडमिट हुए और आपका बिल हुआ कोई 1.5 लाख का, राइट, तो आप 1.5 लाख रुपया वापस लेने के लिए यहाँ पे क्लेम करोगे ना, तो इसको क्लेम अमाउंट बोलते हैं। तो अगर आपका क्लेम अमाउंट 1 लाख से ज़्यादा होता है तो आपको क्या सबमिट करवाना पड़ता है, पान कार्ड, तब केवाईसी डॉक्यूमेंट वेरीफाई होता है, राइट। फिर अगर आपका जो प्रीमियम है, फॉर एग्जांपल ये 3 लाख की पॉलिसी, अगर आपकी एज, अ, 28 के आसपास है तो 3 लाख की पॉलिसी के ऊपर आपको 10,000 प्रीमियम पे करना पड़ेगा, बराबर ना, पर ईयर। लेकिन अगर आपका प्रीमियम 50,000 से ज़्यादा होता है तब आपको क्या एज कर, अ, अ, क्या सबमिट करना पड़ता है, पान कार्ड या तो फिर फॉर्म 60 आपको सबमिट करना पड़ता है, राइट। तो ये, अ, केवाईसी के डॉक्यूमेंट्स आपको सबमिट करने पड़ते हैं, लेकिन कंडीशनल बेस के ऊपर। अभी तक ये सिनेरियो था, लेकिन अभी आप जब भी नई पॉलिसी परचेस करोगे अभी आपको केवाईसी के डॉक्यूमेंट सबमिट करवाने पड़ेंगे, राइट। तो ये आईआरडीए के द्वारा बोला गया है फर्स्ट जनवरी 2023 से, ओके।
अगर मैं आईआरडीआई की बात करूँ तो उसके चेयरपर्सन कौन है? देवाशीष पांडा, और उसका हेडक्वार्टर हैदराबाद तेलंगाना के अंदर है। फाउंडिंग ईयर है 1999, बराबर। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स, ये आर्ट पार्क आईआईएससी ने अभी पार्टनरशिप की है गूगल के साथ to launch artificial intelligence powered project Vaani, बराबर ना। तो उसके बारे में देखते हैं, राइट। तो आर्ट पार्क, उसका फुल फॉर्म है artificial intelligence and robotics technology park, एक not for profit organisation which is backed by the IISc Bangalore, बराबर ना। उसने अभी पार्टनरशिप किया है गूगल के साथ टू लॉन्च प्रोजेक्ट वाणी, एक pan India inclusive language data initiative for open sourcing the data sets at the Google for India 2022 event जो न्यू दिल्ली के अंदर हुआ था। देखो, गूगल फॉर इंडिया एक, अ, इवेंट हुआ था। इस इवेंट के दौरान यहाँ पे प्रोजेक्ट वाणी को लॉन्च किया गया है और ये प्रोजेक्ट वाणी को किसने लॉन्च किया है तो, अ, गूगल के साथ पार्टनरशिप किया है ये आर्ट पार्क के द्वारा। देखो, आप गूगल के अंदर, अ, आपने जो गूगल ट्रांसलेटर होता है उसका यूज़ किया होगा। उस वो गूगल ट्रांसलेटर क्या करता है कि आप कोई भी लैंग्वेज में को कोई भी लैंग्वेज के अंदर ट्रांसलेट कर सकते हो। अभी गूगल को कैसे पता चलता है कि भाई आपके कंट्री में ये वाली लैंग्वेज, अ, बोली जाती है वगैरह वगैरह। तो यहाँ पे गूगल क्या करता है, अलग-अलग डेटा सेंटर्स के साथ पार्टनरशिप करता है, बराबर। जो, अ, अलग-अलग डेटा सेंटर्स जो प्रोवाइड करते हैं, बराबर ना, उस संस्था के साथ पार्टनरशिप करता है, राइट। तो फॉर एग्जांपल ये आर्ट पार्क क्या करता है, ये आर्ट पार्क कि जो भारत के अलग-अलग रीजन के अंदर जो भी लैंग्वेज बोली जाती है उस लैंग्वेज के वर्ड्स को यहाँ पे स्टोर करता है अपने, अ, डेटा सेंटर के अंदर। फिर गूगल इसके साथ पार्टनरशिप करता है, बराबर ना, और ये वर्ड्स को फिर वो ट्रांसलेट करने की कोशिश करता है, जस्ट सिंपल। तो यहाँ पे गूगल अपने ये गूगल ट्रांसलेटर की ये जो, अ, बिजनेस है, बराबर ना, उसका, उसको और एक्यूरेट बनाने के लिए वो और ज़्यादा डेटा सेंटर्स के साथ पार्टनरशिप कर रहा है, बराबर ना, राइट, सिंपल। और इस प्रोजेक्ट को क्या नाम दिया है, प्रोजेक्ट वाणी, बराबर। तो this will be amplify the government of India जो डिजिटल इंडिया एफर्ट्स है by including the more diverse regional and local languages, बराबर ना, राइट। अगर मैं प्रोजेक्ट वाणी के बारे में बात करूँ तो project Vaani is aims to compile comprehensive data sets of the transcript text and spoken language from the each district in India and are open source via Vaani's website, बराबर ना। In future they can also be accessed through the other platform like the Bhashini और Ministry of Electronics Information Technology, uh, for advancing research and innovation, बराबर ना। तो यहाँ पे प्रोजेक्ट वाणी के अंदर, बराबर ना, कि जो वाणी का वेबसाइट है, बराबर ना, वहाँ पे, अ, कंपाइल किए जाएँगे जो अलग-अलग रीजन के अंदर जो, जो भी लैंग्वेज बोली जाती है, जो भी, अ, स्पोकन लैंग्वेज बोली जाती है, उस, अ, सभी वर्ड्स को यहाँ पे कंपाइल किए जाएँगे और उसको ओपन सोर्स, मतलब कोई भी इसके अंदर एडिशन कर सकता है, बराबर ना। फिर उसका यूज़ कौन करेगा, गूगल करेगा, जस्ट सिंपल, बराबर ना, राइट। फिर ये वाणी, वाणी का जो प्लेटफॉर्म है फिर उसको, अ, भविष्य में भाषिनी भी लॉन्च करने वाले, उसके साथ भी इंटीग्रेट किया जाएगा, बराबर ना। तो अगर मैं आर्ट पार्क के बारे में बात करूँ तो उसके चेयरमैन कौन है, गोविंदन रंगराजन, बराबर। उसके और गूगल की बात करूँ तो गूगल के सीईओ कौन है, सुंदर पिचाई, बराबर ना, ओके।
हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है कि फ्रेंड्स गवर्नमेंट ने अभी अप्रूव किया है PADMA as a self regulatory body for the publisher. पर हम उसके बारे में बात करते हैं, बहुत छोटी सी न्यूज़ है लेकिन इंपॉर्टेंट है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अप्रूव किया है print and digital media association PADMA as a self regulatory body for the publishers of the news and current affairs across the India. कि अभी न्यूज़ का जो कंटेंट है पीडीएफ माध्यम में जो आपको मिलता है, करंट अफेयर्स का जो कंटेंट है जो आपको पीडीएफ माध्यम में मिलता है, उस कंटेंट का रेगुलेशन कौन करेगा? Print and digital media association PADMA करेगा, बराबर ना, राइट। और अगर पद्मा की अगर बात करूँ तो ये एक ऑर्गेनाइजेशन है with the 47 digital news publishers will look at the grievances related to the digital media news, uh, content on its platform, बराबर ना। तो अगर आपको कोई डिजिटल मीडिया के अंदर जो भी कोई ग्रीवेंस है उसके कंटेंट के बारे में, तो आप किसको, अ, रिफ़र कर सकते हो? पद्मा को रिफ़र कर सकते हो। उसका फुल फॉर्म क्या है? Print and digital media association, बराबर ना, ओके। और ये जो अप्रूवल, अ, पद्मा को, अ, ये, अ, डिजिटल मीडिया के कंटेंट को यहाँ पे रेगुलेट करने का रिस्पॉन्सिबिलिटी किसने दिया? Ministry of information and broadcasting के द्वारा दिया गया है, बराबर ना, ना। तो जो फॉर्मर हाई कोर्ट के जो जज थे मूलचंद गर्ग, बराबर ना, वो उनको हेड करेंगे, बराबर, इस संस्था को हेड करेंगे, बराबर ना। और PADMA shall perform the functions laid down in the sub rule of 4 and 5 of rule 12 for the purpose of the redressing the grievances related to the code of the ethics under the rule. Okay, तो पद्मा का मेन फंक्शन क्या रहेगा कि वो है ना ग्रीवेंस को रिड्रेस करेगी। कौन से ग्रीवेंस को? कि related to the code of the ethics under the rules, बराबर ना, right. It will also ensure that the member publishers have agreed to adhere to the provisions of the rules including the furnishing the requested information under the rule 18, बराबर ना। तो इन्फॉर्मेशन के अंदर यहाँ पे कोई छेड़छाड़ ना हो वो उसका दे-, अ, देख रेख रखेगी कौन? पद्मा, बराबर ना, राइट। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा, अ, बहुत सारे, अ, जो स्मॉल सेविंग स्कीम्स हैं बराबर उसके रेट ऑफ इंटरेस्ट को, अ, अंदर हाइक किया गया है, बराबर, उसके बारे में बात करते हैं। और ये कौन से क्वार्टर के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट, अ, लॉन्च किए गए हैं? क्वार्टर फोर ऑफ फाइनेंशियल 2023। क्वार्टर फोर मतलब जनवरी से मार्च, बराबर ना, राइट। तो ये जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है एप्लीकेबल हो गए, कौन, कब से एप्लीकेबल हो गए? 1 जनवरी 2023 से एप्लीकेबल हो गए, बराबर ना। तो उसके बारे में बात करते हैं। तो डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स और department of the ministry of finance has raised the interest rate on the number of the small saving schemes for the fourth quarter of the current financial year 2022-23, which runs from the January 1 2023 से लेके 31 मार्च 2023, बराबर ना। तो सबसे पहले तो जो स्मॉल सेविंग स्कीम्स है उसके रेट ऑफ इंटरेस्ट कौन, अ, मॉडिफाई करता है? तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, और उसके अंडर में एक डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स है वो मॉडिफाई करते हैं, बराबर ना, राइट। और यहाँ पे क्वार्टर फोर के लिए ये रेट ऑफ इंटरेस्ट लॉन्च किए गए हैं, बराबर ना, किसके लिए? स्मॉल सेविंग स्कीम्स के लिए। स्मॉल सेविंग स्कीम्स भारत में कितनी है? बारह स्मॉल सेविंग स्कीम्स हैं। जो पोस्ट ऑफिस के माध्यम से हम जो भी इन्वेस्टमेंट करते हैं ना फ्रेंड्स, चाहे फिर उसका सेविंग अकाउंट हो, चाहे फिर उसका फिक्स डिपॉजिट, रिकरिंग डिपॉजिट, बराबर ना, फिर बहुत सारे पब्लिक प्रोविडेंट फंड, सुकन्या समृद्धि योजना, बराबर ना, right, national saving certificate, monthly income scheme, बराबर ना। तो ये सभी स्कीम्स इसके अंदर हम कहाँ से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं? पोस्ट ऑफिस के माध्यम से, जिसको हम स्मॉल सेविंग स्कीम्स बोलते हैं, बराबर ना। तो इसके रेट ऑफ इंटरेस्ट कौन डिसाइड करता है? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, उसके अंदर में department of economic economic affairs है वो डिसाइड करती है, बराबर ना। इस टेबल के अंदर मैंने आपको 12 स्मॉल सेविंग स्कीम्स के अंदर क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट में चेंजेस किया गया है, बराबर ना, उसके बारे में बताया है। तो आप देख सकते हो कि पोस्ट ऑफिस के सेविंग अकाउंट के अंदर तो कोई चेंज नहीं किया गया। उसके जो एक साल की जो फिक्स डिपॉजिट है उसके अंदर पहले 5.5% था, अभी रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? 6.6%। दो साल की जो एफडी है उसमें पहले 5.7 था, अभी 6.8 है। तीन साल की एफडी के ऊपर 5.8 था पहले, अभी 6.9 है। पाँच साल की एफडी के ऊपर पहले 6.7 था, अभी 7 है। फिर रिकरिंग डिपॉजिट के ऊपर पहले 5.8 था, अभी 5.8 ही है। सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम के ऊपर बराबर ना पहले 7.6 था, अभी 8 रेट ऑफ इंटरेस्ट है। एमआईएस के ऊपर पहले 6.7 था, अभी 7.1 है monthly income scheme. National saving certificate के ऊपर पहले 6.8 था, अभी 7 है। पब्लिक प्रोविडेंट फंड के ऊपर पहले 7.1 था, अभी 7.1 ही है। किसान विकास पत्र के अंदर पहले 7 था, अभी 7.2 है। पहले 123 मंथ का मैच्योरिटी पीरियड था, अभी 120 मंथ का मैच्योरिटी पीरियड है, आपको ध्यान में रखना है। और सुकन्या समृद्धि अकाउंट स्कीम के पहले रेट ऑफ इंटरेस्ट 7.6 था, अभी भी 7.6 है, बराबर ना। तो आपको बारह बार ये स्मॉल सेविंग स्कीम्स के नाम आपको पता होने चाहिए, क्योंकि एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चंस आते हैं, बराबर ना, उसके ऊपर कि उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है इस क्वार्टर के लिए, राइट। ओके, अगर मैं कुछ स्टेटिक्स पॉइंट के बारे में बात करूँ तो ये जो स्मॉल सेविंग स्कीम के जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है उसको कैलकुलेट करने के लिए कौन कौन से कमेटी ने फार्मूला को बनाया है, बराबर ना। तो एक कमेटी बैठाई नहीं थी श्यामला गोपीनाथ, बराबर, उन कमेटी के द्वारा एक फार्मूला प्रोवाइड किया गया, उस फार्मूला का यूज़ करके स्मॉल सेविंग स्कीम का रेट ऑफ इंटरेस्ट कैलकुलेट किया जाता है, बराबर ना, राइट। अगर मैं मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के बारे में बात करूँ तो मिनिस्टर कौन है उसके? Nirmala Sitharaman. Minister of state कौन है? पंकज चौधरी, डॉक्टर भागवत किशन राव। और उसके अंदर में कौन कौन से डिपार्टमेंट है? तो department of expenditure, department of economic affairs, department of the revenue, department of the financial services, department of the investment and public asset management, बराबर ना, ये उसके कुछ मेन डिपार्टमेंट्स हैं, बराबर। ओके, ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी इंट्रोड्यूस किया है new integrated food security scheme for 2023, बराबर ना। तो इस स्कीम के अंडर में क्या है कि भाई जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट, उसके अंडर में, अ, अभी तक क्या था कि भाई राइस, वीट और राइस, वीट और कोर्स, ये तीन चीज़ें बराबर तीन रुपया पर केजी, दो रुपया पर केजी और एक रुपया पर केजी में दिए जाते थे, बराबर ना। लेकिन अभी टेम्पररी वन ईयर पीरियड के लिए ये सब फूड ग्रेन्स ये बेनिफिशरीज को बराबर ना फ्री में प्रोवाइड किए जाएंगे, बराबर ना, फ्री में प्रोवाइड किए जाएंगे, बराबर ना। और ये जो 81.35 करोड़ लोग हैं वो भारत के 67% पुअर लोग हैं, बराबर, इन लोगों को ये बेनिफिट दिया जाएगा, राइट। ओके, देखो यहाँ पे मैंने जैसे लिखा है कि the union cabinet resolve to introduce a new central sector scheme to support the most vulnerable 67% of the population, 81.35 crore people covered under the NFSA. This will fulfill the vision of the one nation one price one ration, बराबर ना। यहाँ पे सभी को फ्री में रेशन प्रोवाइड किया जाएगा, बराबर। ओके, अगर मैं इस स्कीम के बारे में बात करूँ तो the new integrated scheme will subsume the two present food subsidy scheme, बराबर ना। तो यहाँ पे गवर्नमेंट ये जो, अ, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट, फिर ये, अ, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना जो लास्ट ईयर लॉन्च की गई थी, फिर पीएम पोषण स्कीम, बराबर ना। तो ये सब स्कीम के अंडर में जो गवर्नमेंट, अ, ग्रेन्स प्रोवाइड करती है, बराबर ना, वो ग्रेन कौन प्रोवाइड करता है गवर्नमेंट की तरफ से? Food corporation of India. Food corporation of India है ना, वो फेयर प्राइस शॉप के अंदर, बराबर ना, ये, अ, सब सप्लाई करती है। तो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया को सब्सिडी कौन देता है? तो सरकार देती है, बराबर ना। तो यहाँ पे ये सब, अ, अनाज को सब्सिडाइज प्राइस के ऊपर पहुँचाने के लिए, बराबर ना, सरकार किसको सब्सिडी देती है? फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया को, बराबर ना। तो यहाँ, यहाँ पे दो स्कीम को, अ, बराबर ना मर्ज किया गया है कि एक तो जो ये स्कीम्स के अंदर में, अ, अनाज को लोगों तक पहुंचाने के लिए जो सब्सिडी प्रोवाइड की जाती है फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया को, बराबर ना, वो वाली स्कीम, राइट। और उसके अलावा यहाँ पे स्टेट्स अपने लेवल पे भी अनाज को प्रोक्योर करते हैं लोगों को, अ, फ्री में प्रोवाइड करने के लिए, बराबर ना। तो ये यहाँ पे स्टेट्स को भी फूड सब्सिडी प्रोवाइड की जाती है, बराबर ना। तो ये food subsidy for the decentralise procurement of the states और food subsidy for the FCI, बराबर, ये दोनों अलग-अलग स्कीमें यहाँ पे मर्ज की गई है, बराबर ना। सिंपल। ये स्कीम को किस तरीके से इंप्लीमेंट किया जाएगा? तो under the scheme the government of India will distribute the free food grains to all the NFSA beneficiaries including the Antyodaya Anna Yojana households and priority households बराबर पीपल, बराबर ना, for 2023 through a network of the 5.33 lakh fair price shops, बराबर ना। ये फेयर प्राइस शॉप्स के माध्यम से यहाँ पे लोगों के अंदर अनाज को डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, राइट। एंड, uh, यहाँ पे one nation one ration card का यूज़ किया जाएगा। कि यहाँ पे ऐसा नहीं कि भाई कोई वर्कर फॉर एग्जांपल यूपी का है तो उसको बिहार में रेशन नहीं मिलेगा, सभी को सभी जगह पे मिलेगा, बराबर ना। One ration one ration card, बराबर ना। यहाँ पे पूरे देश के अंदर ये अभी एप्लीकेबल हो गया है, राइट। और गवर्नमेंट ने 2030 के अंदर फूड, फूड सब्सिडी के लिए कितना, अ, टारगेट रखा है, 2 लाख करोड़ का टारगेट रखा है, बराबर ना। तो, अ, आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर समझ में आया होगा। तो आई थिंक आपको आज की सभी न्यूज़ के अंदर अच्छे से समझ में आया होगा friends. Thank you friends, bye.